Assalamualaikum, Welcome to StudentTube, आज की इस लेक्चर में हम बात करेंगे चप्टर नमबर 5, Vectorization, HCF in square root exercise 5.10, question number 12, find the second polynomial when, first polynomial भी दियावा है, HCF भी दियावा है, और LCM भी दियावा है, ठीक है, तो ये तीनों चीज़ा हमें दी भी है, और हमें second polynomial find करना है, बहुत ही ज़ादा easy है, बिल्कुल प जिसे हम a consider करेंगे और वो है, x square minus 5x minus 14, फिर second polynomial, भी consider करेंगे, जो कि हमाँ पास नहीं है, फिर h, c, f, x minus 7, x minus 7, और LCM, x cube minus 10x square plus 11x plus 70, ठीक है, तो as we know the formula, a into b is equal to LCM into h, c, f, ठीक है, तो a में आ जाएगा, x square minus 5x minus 14, ठीक है, b इसी तरह से रहा, is equal to LCM, x cube minus 10x square plus 11x plus 70, और HCF में आ जाएगा, x minus 7, अगर हम यहाँ पर, यह a, जो b के साथ multiply हो रहा है, b को इसी तरह से रहने दे, और इसे यहाँ ले आए, तो यह हो जाएगा, x cube minus 10x square plus 11x plus 70, ठीक है, और x minus 7, इसी तरह से और नीचे आ गया, x square minus 5x minus 4, तो अब यह दोनों हो जाएगा, आपस में, divide, तो x square minus 5x plus 14, minus 14, ठीक है, और अंदर लिखेंगे, हम LCM की value, जो के थी, x cube minus 10x square minus 11x plus 70, तो x cube और x square हुआ, तो इसे रहे गया, x, क्योंकि नीचे 1 है, उपर 3 है, नीचे 2 है, उपर 3 है, तो माइनस हुआ, तो 1x रहे गया, फिर x square minus 5x minus 14, से इसे multiply करेंगे, तो यह हो जाएगा, x cube minus 5x square minus 14x, तो x cube minus 5x square minus 14x, प्लस का माइनस में, माइनस का प्लस में, माइनस का प्लस में, फिर्स वाला तो cancel हो गया, अब यहाँ पर है, 10 में से 5 का है, तो 5 बचे, minus का 5x square, क्योंकि बड़ी value के साथ minus है, और फिर यहाँ पर, और यहाँ पर यह है, प्लस का 11x, ठीक है, तो प्लस प्लस ही हो जाएगा, 25x, और प्लस का 70, इसी तरहां से, अब यहाँ पर minus का 5x square, और x square जो होगा, तो यह खताम, minus का 5 रह गया, तो x square minus 5x minus 14, तो यह हो गया, minus 5x square minus minus plus 25x, क्योंकि 5, 5 is a 25, फिर minus minus plus 5 को 14 से multiply करें, तो होता है, 70, ठीक है, minus 5x square plus 25x square, और प्लस का 70, साइंस चेंज होगा इनकी, और यह हो गया, cancel, तो क्या आया, x minus 5, तो b is equal to हो जाएगा, x minus 5, और x minus 7, ठीक है, तो अब multiply करेंगे, तो यह हो जाएगा, x square, इससे, और पर इसको इससे भी करेंगे, तो यह हो गया, minus का, 7x, फिर minus 5x, और फिर minus minus plus, 5, 7, जा 35, तो x square, minus minus plus, sign आएगा, minus का, क्योंकि बड़ी value के साथ minus है, 7, तो 5 हो गए, 12x और प्लस का 35, तो यह है हमारा second polynomial answer, तो यह था आज का question, उमीद करती हूँ, आपको अच्छे समझ आया होगा, मजीद questions के लिए, मेरे चार्न को करें, सबस्क्राइब, और साथ ही अपने classmates and friends से share भी जरूर करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, आला हाफिस,